हे गाइस, मैं भाविनी अपने चैनल Divyabha Creativity Zone में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो में मैं आपसे बहुत ही आसान तरीके से chawal ke papad बनाना बताऊंगी, क्योंकि घर के काफी काम होते हैं, जिनके बच्चे छोटे होते हैं वे बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड तरीके से पापड़ नहीं बना सकते। तो chawal ke papad बनाने के लिए मैंने चावल का आटा लिया है। एक बाउल या एक Cup chawal के आटे से मैं काफी सारे पापड़ बनाने जा रही हूँ। तो मेजरमेंट के लिए सेम कटोरी, बाउल या कप रखेंगे। तो अगर आपने एक Cup chawal का आटा लिया है तो उसमें हम दो Cup पानी डालेंगे और मिक्स करेंगे। पहले एक Cup पानी डालेंगे, मिक्स करेंगे। देखिए मेजरमेंट के लिए इसी को रखना है जिससे कि आपने आटा नापा था। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप इस तरह का फेंटने वाला भी यूज कर सकते हैं। अच्छी तरह से फेंट देंगे। तो एक Cup chawal के आटे में अभी तक मैंने फिलहाल दो Cup पानी डाला है। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। बहुत से लोगों की शिकायत रहती है कि उनके chawal के जो पापड़ हैं वो फट जाते हैं, तो उसके लिए मैं एक सीक्रेट चीज बताने जा रही हूँ जिसको डालने से आपके जो chawal ke papad हैं वो कभी भी नहीं फटेंगे। तो वो मैं आपको बताऊंगी। वीडियो देखते रहिए और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, जल्दी से लाइक कर दीजिए। तो इसमें मैं डालने जा रही हूँ मैदा। एक चम्मच हम मैदा डालेंगे। इससे जो हमारे chawal ke papad हैं वो नहीं फटेंगे। एक बात का और ध्यान रखना है, हमारा जो chawal का आटा है वो अच्छी तरह से पीसा होना चाहिए। उसे महीन छन्नी से आप जरूर छान लीजिएगा पापड़ बनाने से पहले। अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना पड़े। फिर इसे हम दो से तीन घंटे तक इसी तरह छोड़ देंगे ताकि जो आटा है वो फूल जाए, अच्छी तरह से पानी में फूल जाए। अब उसी Cup से या बाउल या कटोरी से हम पांच Cup पानी और डालेंगे। तो टोटल एक Cup chawal के आटे में हमें सात Cup पानी डालना है। टोटल दो मैंने पहले डाले थे, अब हम पांच Cup डालेंगे। फिर इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और गैस पे चढ़ा देंगे। बहुत से लोग पहले पानी, जो पांच Cup पानी मैंने डाला है उस पांच Cup पानी भगोने में डाल के गर्म कर लेते हैं, फिर उसमें जो chawal का पेस्ट है वो डालते हैं। तो दोनों तरीका सही है। आप इस तरीके से भी chawal ke papad बना सकते हैं। गैस पे रखेंगे, गैस की फ्लेम को धीमा रखना है और इसे लगातार चलाते रहना है। अगर आप लगातार नहीं चलाएंगे तो नीचे से chawal लग जाएंगे और जो पापड़ है उसमें जलने की महक आ जाएगी, गुत्थियां पड़ जाएंगी। तो लगातार चलाते रहना है। पापड़ ना फटे उसके लिए एक बात का और ध्यान रखना होता है। तो ये कुछ छोटी छोटी बातों का अगर हम ध्यान रखेंगे तो हमारे जो chawal ke papad हैं वो कभी भी नहीं फटेंगे। अब उसमें हम आधा चम्मच नमक डालेंगे, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। देखिए जो हमारा पेस्ट है वो गाढ़ा होने लगा है। तो कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से रखनी है कि आप आराम से चमचे की मदद से chawal ke papad डाल सकें। आप इसमें चिली फ्लेक्स जैसे कुटी लाल मिर्च है और इसमें जीरा डालेंगे तो इसका फ्लेवर और अच्छा होगा।
वीडियो पसंद आ रहा हो तो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ रेड बटन पे क्लिक करेंगे तो बगल में बेल आएगी, बेल पे क्लिक करेंगे तो तीन ऑप्शन आएंगे, ऑल पे क्लिक करेंगे तो सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेंगे। फिर बहुत ही आसानी से हम इसको डालेंगे। तो कुछ देखिए कंसिस्टेंसी आपको देख सकते हैं, एक धार में हमारा जो पेस्ट है वो गिरना चाहिए। कम से कम पंद्रह मिनट तक हमें जो पूरा पेस्ट है उसे पकाना है। अच्छी तरह से पका रहेगा तो हमारे पापड़ नहीं फटेंगे। एक बात का और ध्यान रखना है, पन्नी पे पापड़ डालने हैं और ऑयल ग्रीस करना है। पापड़ डालने से पहले उस पन्नी को पे थोड़ा सा एक कपड़े में ऑयल लगा के उसमें पूरे स्प्रेड कर देना है, ग्रीस कर देना ऑयल। तो इससे भी हमारे जो पापड़ हैं वो फटते नहीं हैं और पन्नी पे चिपकते नहीं हैं। चिपकेंगे तो फटने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। फटाफट से हमें पापड़ डाले नहीं तो धीरे धीरे जो हमारा पेस्ट है वो गाढ़ा होने लगता है। तो जो पोर्शन गर्म है वो देखिए आराम से इस तरह से गिरेगा। तो ये कंसिस्टेंसी रखनी है। तो मैंने कुछ पापड़ सादे बनाए हैं, खाली नमक वाले। आधे पेस्ट में मैं चिली फ्लेक्स और जीरा डाल दूंगी। तो कुछ पापड़ मैं ऐसे बनाऊंगी, कुछ पापड़ मैंने सादे बनाए हैं क्योंकि बच्चे जो हैं वो ज़्यादा तीखा नहीं खा पाते हैं, तो उनके लिए मैंने सादे पापड़ बनाए हैं। तो आपने देखा बहुत ही आसानी से अगर हम छोटी छोटी बातों का ध्यान रखें, तो छोटे छोटे टिप्स मैंने बताए हैं, आप उसको फॉलो करेंगे तो जो पापड़ हैं वो कभी भी नहीं फटेंगे। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप चावल का आटा घर में बना सकते हैं। चावल को अच्छी तरह से धो लेंगे और उसे धूप में सुखा लेंगे। एक दिन में हमारे चावल अच्छी तरह से सूख जाएंगे। फिर आप उसे मिक्सी में अच्छी तरह से पीस के छान लीजिएगा। तो ये तरीका है, आप इस तरीके से चावल का आटा बना सकते हैं। तो तीन चार घंटे में पापड़ देखिए इतने सूख गए हैं। जहाँ पे थोड़ा पतली लेयर थी वहां पे सूख गया है। तो धीरे धीरे दो दिन लगता है पापड़ों को सूखने में अच्छी तरह से, और फिर इसे आप साल भर के लिए रख सकते हैं। आप चाहें तो इसे पंखे में भी सुखा सकते हैं। तो पंखे में सुखाने में कम से कम तीन दिन लगेंगे, लेकिन एक बार इसे धूप में जरूर रख दें। अगर आपको इसको साल भर तक स्टोर रखना है तो पापड़ कभी भी खराब नहीं होंगे। तो धूप में दिखा के जरूर रखिएगा। बाकी आप इसे पंखे में भी सुखा सकते हैं। ये देखिए,
तो आप देख सकते हैं पापड़ एकदम सूख गए हैं और एक भी पापड़ फटे नहीं हैं। तो छोटी छोटी टिप्स का अगर हम ध्यान दें तो हमारे पापड़ एकदम नहीं फटते हैं और एकदम बढ़िया बनकर तैयार होते हैं। मैं आपको इसको तल के दिखाती हूँ। ये देखिए काफ़ी पापड़ जो तलने के बाद काफ़ी बड़े हो जाते हैं और एकदम सॉफ्ट है, खाने में एकदम मुंह में घुल जाने वाले कुरकुरे हैं। तो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। ये थी chawal ke papad बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी, बहुत ही आसान तरीका है। आप कभी भी चलते फिरते बना सकते हैं और इसे आप बिना धूप के भी बना सकते हैं। तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब।